देश की राजधानी में केवल सरकार बनाने बिगाड़ने की ही कहानियां नहीं है, केवल दंगे की ही कहानियां नहीं है, वहाँ इंसानियत को शर्मसार करती हुई कहानियां भी होती हैं। और ऐसी कहानियां होती हैं जिनके किरदार को ये पता नहीं होता कि उनके लिए कौन सा रोल लिख दिया गया है। आज की कहानी में न मरने वाले को पता था कि उसका कसूर क्या है, न मारने वाले को ही पता था कि उसको दिया गया टास्क क्या है। पूरी कहानी दिमाग को घुमा देने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल MBSpeaks। तो आज की कहानी शुरू होती है 27 फरवरी 2019 से। दोपहर का वक्त था। Dehlipulice कंट्रोल रूम में एक कॉल आती है। कॉलर कहता है कि उसने सरिता विहार के पास रेलवे ट्रैक के किनारे एक बोरी देखी है जिसमें एक लड़की की बॉडी है। अब चूंकि दिल्ली में महिला सुरक्षा का मुद्दा हमेशा से काफ़ी बड़ा रहा है, ख़ास तौर पे 2012 में जब निर्भया कांड हुआ उसके बाद से Dehlipulice ज़्यादा सेंसिटिव हो गई और इस तरीके की सूचनाओं को पुलिस के कर्मचारी हों या अधिकारी हों काफ़ी गंभीरता से लेते हैं। उसी समय कॉल के बाद पुलिस मौके पे पहुंचती है। बोरे से करीब 24 साल की लड़की की बॉडी मिलती है। लड़की जीन्स और कुर्ती पहने हुई थी। चूँकि अभी मौसम में ठंडक थी, मैंने फरवरी की बात की, इसलिए बॉडी ज़्यादा खराब नहीं हुई थी, सड़ी गली नहीं थी। हालांकि देखने से लग रहा था कि बॉडी 1 या 2 दिन पुरानी है, ज़रूर है। बॉडी की हालत को देख करके पुलिस को थोड़ा शक होता है कि कहीं ना कहीं उसके साथ दरिंदगी हुई है, क्योंकि गले और चेहरे पे खरोंचने के निशान भी मिले थे। अच्छा, ये केस काफ़ी अलग था। पुलिस भी हमेशा किसी भी शव की पहचान कराने के लिए सबसे पहले उसके कपड़ों की तलाशी लेती है, शरीर पे ऐसे निशान तलाशती है जिसके आधार पे पहचान हो सके। लेकिन पुलिस शुरुआत में जितना इस केस को समझ रही थी आसान, उतना आसान नहीं था। असल में जैसे ही महिला पुलिस कर्मचारियों ने उस लड़की की बॉडी की तलाशी ली, उसकी जीन्स में से एक लेटर मिलता है और साथ ही उसका फ़ोन भी मिल गया। अब देखा जाए तो पुलिस के लिए सब चीज़ें काफ़ी आसान हो गई थी।
लेकिन पुलिस हैरान भी थी कि सुराग तो है, लेकिन ये कैसा सुराग। पुलिस ने उस लेटर और फ़ोन को अपने पास रख लिया और बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। अब पुलिस उस लेटर को पढ़ती है। मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि उस लेटर में क्या लिखा हुआ था। उस लेटर में लिखा था, मैं सिमरन अंबेडकर नगर की रहने वाली हूँ। दिल्ली के संत नगर बुराड़ी के रहने वाले आरुष और मैं, हम दोनों आपस में प्यार करते हैं। मुझे नहीं पता था कि आरुष पहले से ही शादीशुदा है। आरुष के माता पिता नहीं चाहते थे कि मैं उसे मिलूं और आरुष के परिवार की वजह से मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। आरुष भी अपनी माँ से मिल गया है और आरुष उसके दो दोस्त मुझे डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, मेरे से पैसा मांग रहे हैं। इन लोगों ने मेरा एक अश्लील वीडियो भी बना लिया है और उससे मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। और अगर मेरी हत्या हो जाती है तो ये तीनों लड़के मेरी जान के ज़िम्मेदार होंगे, मेरी जान जाने के ज़िम्मेदार होंगे। और उन तीनों के नाम और मोबाइल इस नंबर में लिख रही हूँ मैं। ये उसका आखिरी पत्र था। इसी बीच पुलिस के सामने लड़की की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ जाती है, लेकिन रिपोर्ट देख करके पुलिस फिर से एक बार सन्न रह जाती है, क्योंकि पुलिस का जो शक था बिल्कुल सही निकला कि पुलिस के साथ लड़की के साथ दरिंदगी की गई थी, उसके प्राइवेट पार्ट्स पर मल्टीपल इंजरी थी। लेकिन ये भी पता चल रहा था कि उसके साथ ये गंदा काम कई लोगों ने मिलकर किया है और बाद में उसकी गला घोट के हत्या कर दी गई। अब इस रिपोर्ट के बाद पुलिस जांच को और तेज करती है और उस लेटर में लिखे आरुष और उन दो लोगों को भी हिरासत में लेती है, उनसे पूछताछ शुरू कर देती है। लेकिन पुलिस को काफ़ी हैरानी होती है जब आरुष कहता है कि वो उस लड़की से प्यार करना तो दूर, वो उससे कभी मिला ही नहीं है और उसे मारना तो बहुत दूर की बात है, वो उस लड़की को पहचानता तक नहीं है। इसी तरह से दो अन्य लोग जिनका नाम उस लेटर में लिखा हुआ था, वो भी यही बात दोहरा रहे थे। तो पुलिस को ये लगता है कि कहीं जानबूझकर के ये कहानी तो नहीं बना रहे हैं, इसलिए पुलिस उनका पुराना बैकग्राउंड निकालती है, कॉल डिटेल निकालती है, जैसा कि अक्सर पुलिस इन केसों में करती है, इस तरीके के केसेस में। और आखिरी कॉल वही लड़की सिमरन के फ़ोन से आरुष के पास से आया था, जो आखिरी कॉल सिमरन को था। इस पर पुलिस पूछताछ करती है तो वो बताता है कि एक कॉल आई थी लेकिन बात नहीं हो पाई थी, फिर फ़ोन आधी बात में ही कट गया था, लेकिन ये लड़की कौन है, कहाँ रहती है, वो कुछ नहीं जानता। यहाँ तक कि कभी इसे अपने दोस्त या फिर किसी पहचान वाले के साथ भी उसने नहीं देखा। कई घंटों की पूछताछ के बाद पुलिस जो जिसकी बॉडी मिली थी लड़की और आरुष की पिछले कई महीने की कॉल डिटेल को भी खंगालती है, उसमें चेक करती है तो ये बात सही साबित होती है, क्योंकि इससे पहले कभी दोनों में कोई बातचीत नहीं होती। इस तरीके से पुलिस की जांच जहां से शुरू हुई थी फिर वहीं आके खड़ी हो जाती है। और अब पुलिस सर्विलांस और सीसीटीवी की मदद से पूरे मामले की जांच शुरू करती है। दिल्ली के सरिता विहार में रेलवे लाइन के किनारे जहां इस बॉडी का पता चलता है पुलिस को, उसके आसपास वाली रोड की सीसीटीवी फुटेज को भी पुलिस खंगालती है, उनकी जांच करती है। लेकिन इस दौरान पुलिस को एक बड़ा सुराग मिलता है। एक संदिग्ध होंडा सिटी कार देखी गई थी। अब इस कार के बारे में पता लगाया तो पता चला कि इस कार को पूरे दिन के लिए रेंट पे बुक कराया गया था। अब पुलिस उस कार बुक करने वाले की तलाश में जुट जाती है, लेकिन कोई खास जानकारी नहीं मिल पाती। इसी बीच पुलिस ने सिमरन के 24 और 25 फरवरी के कॉल डिटेल भी निकाले। उनमें से एक नंबर ऐसा मिला जिसपे सिमरन की पहले कभी बात नहीं हुई थी और दोनों फ़ोन की लोकेशन सरिता विहार में ही थी, लेकिन वो नंबर यूपी के मुजफ्फरनगर का था और जिस पते और नाम पर उस सिम कार्ड को खरीदा गया था वो फर्जी निकलता है। हैरानगी की बात ये थी कि उस नंबर से सिर्फ और सिर्फ सिमरन को ही कॉल किया गया था, इसके अलावा उस नंबर से कभी किसी को कॉल नहीं हुआ। इस तरह से पुलिस को सर्विलांस और सीसीटीवी के फुटेज से भी कोई मदद नहीं मिल पाती। और लड़की के माता-पिता बार-बार लड़की के बारे में पता लगाने के लिए प्रेशर कर रहे थे पुलिस पे। और पुलिस ने ये भी पूछा उसके माता-पिता से कि क्या वो लड़की किसी को प्यार करती थी, उसे ब्लैकमेल किया जा रहा था? तो उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। और जो लेटर पुलिस को मिला था उसको जांच कराने के लिए बाकायदा उसकी कॉपियां बेटी के पिता को दिखाई जाती हैं। और पुलिस खुद भी ये चाहती है कि वो एक बार उसकी डायरीज वगैरह देखे कि हैंडराइटिंग सिमरन की ही है। इसी बीच लड़की के पिता को डायरी में दो शब्द मिलते हैं। पहला शब्द था प्रसाद और दूसरा शब्द था जॉब। उसके साथ ही एक मोबाइल नंबर भी लिखा हुआ था। इस नंबर पे पिता ने कॉल किया, पूछा कि उसकी बेटी ने कभी जॉब के लिए फ़ोन किया था? तो उधर से जवाब मिला कि हाँ, वो सिमरन को जानता है, लेकिन बहुत दिन हो गए हैं, करीब 20-25 दिन पहले उसने नौकरी के लिए बात की थी।
लेकिन कहीं ना कहीं सिमरन के पिता ने जब फ़ोन पे बात की तो उस शख्स की आवाज़ को उन्होंने महसूस किया कि काफ़ी लड़खड़ाई हुई आवाज़ में उन्होंने, उस बंदे ने सिमरन के पिता को जवाब दिया था। सिमरन के पिता को शक होता है। उन्होंने उस नंबर और प्रसाद के बारे में पुलिस को जानकारी दी। पुलिस ने उस नंबर की पड़ताल की तो पता चला कि वाकई में ही घटना से 20 दिन पहले ही उस नंबर पर सिमरन से बात हुई थी। लेकिन चूंकि वो नंबर शक के दायरे में आया था, इसलिए पुलिस ने कोई बड़ा सुराग नहीं मिलने की स्थिति में इस पर भी दाव खेला। उस नंबर की लोकेशन निकाली, खास तौर पे जिस दिन ये घटना होती है। तब ये पता चलता है कि ये नंबर, उस लड़की का नंबर उसी लोकेशन पर था। अब पुलिस उसकी डिटेल निकाल कर उसे हिरासत में लेती है। पहले तो वो कई घंटे तक इधर उधर की बात करता रहा। उसी बीच पुलिस को घटना वाले दिन होंडा सिटी कार को रेंट पे लेने वालों की जानकारी भी मिल जाती है। उन्हें भी हिरासत में ले लिया गया। उस समय पूरा केस खुल जाता है और आप हैरान होंगे कि उसके बाद जो कहानी निकल के आती है वो काफ़ी हैरान करने वाली थी। उस पूरी घटना से सिमरन का कोई लेना देना नहीं था, ना लेटर उसने लिखे, और जो लेटर में आरुष का नाम आ रहा था उसका भी पूरी कहानी से कोई लेना देना नहीं था। असल में जिसका नाम सिमरन की डायरी में लिखा हुआ था, यानी कि प्रसाद, उसका पूरा नाम दिनेश प्रसाद था। घटना से कई महीने पहले ही वो चोरी की एक मामले में तिहाड़ जेल में गया था। जिस बैरक में दिनेश बंद था उसी में मर्डर का आरोपी धनंजय और बुराड़ी से पकड़ा गया बंटी भी था। यहाँ पर दिनेश और धनंजय अच्छे दोस्त बन जाते हैं और जेल में ही धनंजय और बंटी की एक दिन लड़ाई हो जाती है। तब ये पता चलता है कि बंटी के परिवार के पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी है। घटना से 2 महीने पहले ही धनंजय और दिनेश को जेल से जमानत मिल गई, जबकि बंटी अभी जेल में ही था। ऐसे में जेल में आने के बाद, मतलब जब वो बाहर आ जाते हैं, उसके बाद उन्होंने एक खतरनाक साजिश रची। दोनों ने सोचा कि बंटी के भाई आरुष को क्यों ना मर्डर के केस में फंसा दिया जाए, वो जेल चला जाएगा और उसके बाद उसके 200 गज के प्लॉट पर वो कब्जा कर लेंगे। जमीन पर कब्जा जमाने और कानूनी दावपेच में मदद के लिए उन्होंने एक लड़के को भी हायर कर लिया। अब इन तीनों ने मिल करके पूरी साजिश को अंजाम दिया।
अंजाम देने की उन्होंने पहले तरकीब बनाई ताकि पुलिस उन तक पहुंच ना पाए। इसकी तैयारी में वो जुट जाते हैं कि किस तरीके से क्या किया जाए। चूँकि दिनेश और धनंजय जेल जा चुके थे, इसलिए उन्हें पता था कि पुलिस सर्विलांस के जरिए उन तक पहुंच सकती है। पुलिस घटना वाले दिन के कॉल रिकॉर्ड भी जो है, डिटेल भी जो है वो चेक करती है। इसलिए यूपी के मुजफ्फरनगर जा कर के सबसे पहले उन्होंने नया फ़ोन और फर्जी नाम पते पे सिम कार्ड खरीदा। उस नंबर से वो किसी से बात नहीं करते हैं। अब इनके सामने चुनौती ये थी कि किसकी जान ली जाए और किसकी जान लेने के चक्कर में आरुष को फंसाया जाए। और ये भी उन्हें पता था कि अगर किसी लड़के की जान लेते हैं तो मामला मुश्किल हो जाएगा। इसलिए उन्होंने, यानी कि दिनेश प्रसाद ने ये प्लान किया कि वो अपनी पहचान वाली एक लड़की की दोस्त को अपने जाल में फंसाएगा। उस लड़की को नौकरी की ज़रूरत है, इसलिए अपने दोस्त के ज़रिए उस सिमरन से वो संपर्क करता है और नौकरी का झांसा देता है। सिमरन अपने परिवार की जिम्मेदारी उठाने के लिए नौकरी करना चाहती थी, लेकिन कोई काम नहीं मिल रहा था। इसलिए जब नौकरी का ऑफर मिला तो वो मिलने के लिए तैयार हो गई। लेकिन जब आखिरी बार दिनेश और सिमरन की बात हुई, उसके बाद फिर उनकी आपस में कोई बात नहीं हुई। ये इसलिए किया गया ताकि कोई शक ना हो। और घटना वाले दिन यानी कि 25 फरवरी 2019 को दिनेश ने ही नए सिम कार्ड और फ़ोन की मदद से सिमरन को कॉल किया। वो ये बताता है कि उसका फ़ोन ख़राब हो गया था, इसलिए वो दूसरे के नंबर से कॉल कर रहा है। फिर वो कहता है कि सरिता विहार में वो उसका इंटरव्यू करवा देगा। अब नौकरी की तलाश में परेशान सिमरन वहाँ पहुँच जाती है, जहाँ पर सौरभ, धीरेन्द्र और दिनेश तीनों मौजूद थे। एक फ्लैट में ले जा करके सिमरन के साथ ये जोर ज़बरदस्ती करते हैं, उसे जान से मारने की धमकी दे के बंधक बना लेते हैं और उसके साथ गलत काम भी करते हैं। लेकिन इससे पहले वो केवल धमकियां ही दे रहे थे। इसी दौरान उन्होंने एक कागज़ पर सिमरन से वही लेटर लिखवा लिया। लेटर जब सिमरन लिख देती है, उसके बाद तीनों अपनी हरकत से बाज नहीं आते और उसके साथ गंदी हरकत करते हैं। फिर फ्लैट में ही उसकी गला दबा करके जान ले लेते हैं। इसके बाद छोटे मोटे क्राइम करने वाले रहीमुद्दीन और चंद्रकेश से वो कांटेक्ट करते हैं, हायर करते हैं उसको 5-5 हज़ार रुपए का लालच देते हैं। उन्हीं के नाम से किराए की रेंटल टैक्सी बुक कराते हैं। ऑनलाइन इस टैक्सी को पूरे दिन के लिए बुक करवाते हैं और करीब 7,000 का पेमेंट भी उसे कर देते हैं। इसके बाद रहीमुद्दीन और चंद्रकेश के जरिए सिमरन के शव को बोरी में डालकर रेलवे लाइन के किनारे रात में फेंक आने की बात करते हैं। इससे पहले सिमरन के हाथों लिखे उस लेटर को उसकी जीन्स में डाल देते हैं, जीन्स की पॉकेट में डाल देते हैं और उसका मोबाइल भी उसी की जेब में डाल देते हैं, सिमरन के जीन्स की जेब में, ताकि उनका कोई सुराग नहीं मिले। इसके अलावा जो सिमरन का पर्स था और फर्जी पते पर खरीदे गए सिम कार्ड और फ़ोन, दोनों को वो किसी नाले में फेंक देते हैं ताकि उससे जुड़ा कोई भी सबूत पुलिस को नहीं मिल सके। अब ये सब इंतज़ार कर रहे थे कि कब आरुष गिरफ्तार हो, क्योंकि आरुष का नाम उन्होंने सिमरन से लिखवा लिया था उस लेटर में। तो इनको इंतज़ार था कि कब आरुष गिरफ्तार हो और वो जेल जाए और वो उसकी ज़मीन पे अपना कब्ज़ा जमा ले और तीनों आपस में उस प्रॉपर्टी से जो पैसा मिलता है उसको बांट लेते हैं। लेकिन इससे पहले ही ये जो परफेक्ट मिस्ट्री थी इससे पर्दा उठ गया और Dehlipulice ने इसको 4 मार्च 2019 को इस पूरी मिस्ट्री का खुलासा कर दिया। तो दोस्तों, कितना भी शातिर अपराधी क्यों ना हो, कोई ना कोई सुराग जो है छोड़ ही जाता है। ये तो आपने सुना हुआ है। लेकिन मैं यहाँ एक और बात करती हूँ। आजकल लड़कियाँ नौकरी के चलते काफ़ी ज़्यादा इस तरीके के केसेस में फंस रही हैं। नौकरी एक्चुअली ज़रूरत भी है इस समय। हर लड़की चाहती है कि वो चार पैसे कमाए, अपने परिवार को मदद दे। लेकिन क्या किसी इस तरीके के अनजान व्यक्ति पे भरोसा करना आज के ज़माने में सही है? अब ये कहानी ये साफ करती है कि सिमरन का इस केस से कोई लेना देना नहीं था, आरुष का कोई लेना देना नहीं था, लेकिन वो ऑब्जेक्ट बन जाते हैं केवल और केवल उस बंदे के जिसे आरुष के प्लॉट पे कब्जा करना था। आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। मैं फिर हाजिर होंगी आपके साथ कोई और कहानी लेकर के। और एक बात जाने से पहले, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ये वीडियो आपको अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ आपसे किसी नई कहानी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।